अस्सलाम वालेकुम। आज नवंबर की नौ तारीख़ है और छुट्टी है यहाँ पे तो आज काफ़ी सारे सीडलिंग मैं ट्रांसप्लांट कर रहा हूँ। तो ये सामने जो सीडलिंग पड़ी हुई है आपके, ये dianthus की सीडलिंग है, काफ़ी बड़ी हो गई है। ये सीड मैंने लगाया था पच्चीस सितंबर को तो इसको भी आलमोस्ट पचास दिन हो गए हैं। अब पचास से ज़्यादा हो गए हैं तकरीबन। पच्चीस अक्टूबर एक महीना, पचास से कम हुए हैं, सॉरी। और आगे तेरह चौदह दिन, चालीस दिन की सीडलिंग है, ये आपके सामने है। ये प्लांटर में लगाने लगा हूँ तो एक ही जगह पे इकट्ठी लगा दूँगा। ये काफ़ी अच्छा शो बनता है इसका। अगर एक साथ आपने पॉट्स जोड़ के रखे हों या ज़मीन में लगाया हो तो काफ़ी खूबसूरत लगता है ये। तो आइए फिर ट्रांसप्लांट करते हैं इसको। सॉइल मीडिया वही है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, हर वीडियो में बता रहा हूँ। पुरानी मिट्टी आपके सामने है और उसमें पोल्ट्री मैन्योर ऐड किया हुआ है। और साथ इसमें मेरे ये आइस प्लांट के ये एक पौधा है, ये तकरीबन हर पॉट में मेरे ख़ुद बहुत निकल आता है, क्योंकि आइस प्लांट का सीड बहुत गिरता है। जब आपने वो रखा हो और वही मिट्टी आप दोबारा यूज़ करें तो वो बार बार निकल आता है। तो मेरे काफ़ी सारे पॉट्स जिनमें मैंने सीडलिंग ट्रांसप्लांट भी की हुई है, तो उसमें भी आइस प्लांट के काफ़ी सारे प्लांट्स हैं। तो वो मैंने कुछ छोड़ दिए हैं क्योंकि जिसका मुझे डर है कि ये फैल जाता है, ये आपके सामने है, काफ़ी फैला हुआ है, तो फिर वो दूसरे प्लांट्स डिस्टर्ब होते हैं। तो वो दूसरी एक वीडियो मैं बनाऊंगा जो सीडलिंग ऑलरेडी मैं लगा चुका हूँ। इसमें दो प्लांट्स हैं, एक ये है, खैर मैंने एक पॉट रखा हुआ है पास, ये सीडलिंग डेड हो चुकी है, ये आपके सामने। ये इसको भी पानी कम चाहिए होता है। सर्दी के जितने भी प्लांट्स हैं आलमोस्ट उनको पानी कम ही चाहिए, सॉइल मॉइस्ट रखते हैं तो अच्छा रहता है। कोको पीट की वजह से ये कहीं कहीं जब मॉइस्चर ज़्यादा होल्ड हो जाता है तो फिर इनके लिए इशू बन जाता है, ये मर जाते हैं। तो इनको भी पानी बस गुजारे लायक देना चाहिए, तो इनका अच्छा रिज़ल्ट मिलता है फिर। ये इसका रूट बॉल और ये इसकी रूट्स काफ़ी फैल चुकी हैं। मिट्टी एज़ यूजुअल नरम है और सीडलिंग अलग करते हुए कोई परेशानी नहीं होती। तो इसको ऐसे फेंक देंगे नीचे तो जितनी इसके अंदर मिट्टी है वो निकल जाएगी, सीडलिंग अलग हो जाएगी। काफ़ी बुशी सा प्लांट बन जाता है इसका, फैल जाता है। तो अगर छोटा पॉट है आपके पास पनीरी वाला तो उसमें एक ही प्लांट लगाएं तो बेहतर रिज़ल्ट मिलता है इसका। दो भी लगा सकते हैं, मैनेज करना पड़ता है, मिट्टी अच्छी होनी चाहिए।
तो इस पॉट में जितने भी प्लांट्स आते हैं वो मैं लगा दूँगा। तो जब ये पॉट इंशाल्लाह फूलों पे आएगा तो फिर इसकी वीडियो शेयर करूँगा मैं दोबारा। बहुत खूबसूरत नज़ारा बनता है इसका। बंच में इसके flowers आते हैं और खाद मैंने पहले भी आपको बताया है, मैं कोई खाद यूज़ नहीं करता सिवाय पोल्ट्री मैन्योर या कंपोस्ट, जो भी चीज़ अवेलेबल हो वो यूज़ कर लेता हूँ मट्टी में। केमिकल खाद वगैरह मैं नहीं देता। अब ये दो प्लांट्स एक साथ हैं तो इनको अलग कर लेंगे। ये प्लांट की हालत आप देख सकते हैं कितना हेल्दी प्लांट है, बग़ैर किसी केमिकल खाद के। ये दोनों, और उनके रूट्स भी आप देख सकते हैं, पूरा जाल है। तो जनाब ये प्लांटर आपके सामने रेडी हो चुका है। तकरीबन आठ नौ प्लांट्स हैं इसमें, चार पाँच छः सात आठ नौ प्लांट्स हैं। अब बारी आती है इसको पानी देने की। पानी इसमें इसी तरह खड़ा कर दें और इसको अपने हाल पे छोड़ दें। एक से दो दिन में ये सीडिंग स्टेबल हो जाएगी। थोड़ी सी बड़ी है, ये लाजमी बात है, ये गिरेगी। तो इंशाल्लाह एक से दो दिन के अंदर अंदर ये बिल्कुल अपनी जगह पे आ जाएगी। तो फिर जब ये प्लांटर इंशाल्लाह flowers पे आएगा तो इसकी अपडेट तभी आएगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।